हेलो एवरीवन, आज है सेकंड जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vikas Lifecare के बारे में। देखिए, आज पाँच परसेंट की तेज़ी पर यह क्लोज हुआ, लेकिन आज आठ परसेंट की एक झटके में एक बड़ी तेज़ी इसने दिखाई थी और उसकी वजह भी है, उसकी वजह भी है, बात करेंगे उसके बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, Vikas Lifecare पाँच रुपये बीस पैसे का शेयर है। आज इंट्राडे में आठ परसेंट की तेज़ी ज़रूर थी, लेकिन फिर भी जब मार्केट क्लोज हुआ तो पाँच परसेंट की तेज़ी पर यह क्लोज हुआ। एक महीने में देखोगे तो चार परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन कोई उतना बड़ा मोमेंटम नहीं है। चार रुपये नब्बे पैसे का लो है और पाँच रुपये पच्चीस पैसे का हाई इसने पिछले एक महीने में बनाया है। और जबकि बाजार बहुत अच्छे मूड में था, तेज़ी भी आती है तो वापस गिरावट भी आ जाती है। मर मर के ये दस दिन में तेज़ी दिखाता है और वापस वहीं पर आ जा, आ जाता है दो दिन में जहाँ से ये शुरू हुआ था। जहाँ पर पिछले एक साल का भी ग्राफ देख लो तो भी उसी तरीके से है, एक बड़े फॉल से गुजरा, एक झटके में बड़ी तेज़ी यहाँ पर बनी थी, साढ़े छः पे गया और वापस से गिर कर नीचे आया और साढ़े चार रुपये पर भी आया, लेकिन अभी स्टेबल होने की कोशिश ज़रूर कर रहा है। अब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि ये यहाँ पर एक सपोर्ट बना पाता है कि नहीं, बेस बना पाता है कि नहीं। और जहाँ तक बात करें तो ऐसे ग्राफ पहले भी हम देख चुके हैं, एक बड़ी रफ्तार आती है, गिरावट आती है, बड़ी रफ्तार आती है, लंबे समय की गिरावट देखी, बड़ी रफ्तार आई, गिरावट के साथ अभी कंसोलिडेट कर रहा है। और आज की तेज़ी की वजह थी क्यू आई पी, पैसा रेस कर रहे हैं ये लोग और उसी के चलते आज तेज़ी थी यहाँ पर। और देखिए, Vikas Lifecare के शेयर में आठ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली after the company receive a nod from the exchanges to raise fund via QIP route on Monday and company board approve the first tranche of fund raising plan. यहाँ पर कुछ इस तरीके से होने वाला है कि company board meeting held on Monday first January approve the size of the present tranche being first tranche of QIP जो होगा पचास करोड़ के आसपास का होगा and remaining पचास crore will be raise by the company in second tranche. मतलब दो अलग अलग ट्रांजेक्शन में ये पैसा रेज करा जाएगा। पहले पचास करोड़ रेज करा जाएगा, उसके बाद में दूसरे ट्रांजेक्शन में और पचास करोड़ रुपए रेज करा जाएगा। और हाँ, पचास कुल मिलाकर सौ करोड़ से ज़्यादा का पैसा रेज करने का प्लान नहीं है इनका। और जो फ्लोर प्राइस रखा गया है वैसे ये पाँच रुपये दो पैसे का है। देखिए, board also approve the floor price for the issue at rupees five rupees, मतलब फाइव रुपीज़ और टू पैसा के आसपास का है शेयर। और यहाँ पर देखा जाए तो कल तक ये पाँच रुपये से भी कम कीमत पे ट्रेड कर रहा था और पाँच रुपये का इश्यू प्राइस रखा है इन्होंने।
यहाँ पर देखा जाए तो भैया देखो शेयर जो है वो डेफिनेटली आज काफ़ी बड़ी रफ्तार दिखाई। मार्केट कैप भी देखें तो 750 करोड़ के आसपास का इसका देखने को ज़रूर मिल रहा है। और कंपनी जो है वो क्यूआईपी रूट जो यहाँ पर था, इससे पहले भी अप्रूवल यहाँ पर मिला था फंड रेजिंग का via QIP route in May 2023, where shareholder company pass the resolution in September 2023। तो देखा जाए तो लंबे समय से इसकी चर्चा हो ही रही थी। और यहाँ पर Vikas Lifecare की बात करें, बिजनेसेस की बात करें तो एंगेज है in various business segment including polymer and rubber commodities, compound and master batches, और यहाँ पर also manufacture upcycle compound from industrial post consumer waste and scrap material वगैरह अगर आप देखोगे तो। इसके अलावा अगर हम देखें तो अलग अलग पॉलीमर एंड कमोडिटी बेस का रो रॉ मटेरियल भी यहाँ पर बना, मतलब ओएनजीसी को ये प्रोवाइड करवाते हैं, जो कि अच्छी बात है। इसके अलावा कंपनी अगर आप देखो तो भैया फार्मा में और एफएमसीजी में भी एंट्री कर रही थी पैसा रेज करने को लेकर, कुछ छोटी मोटी कंपनी को उन्होंने अक्वायर भी करा था। और एक दिक्कत यहाँ पर अभी भी है, वो इनके प्रमोटर, जो मैं आगे बात करूँगा। यहाँ पर अगर बात करें तो वॉल्यूम्स की, चार करोड़ सत्तर लाख के आसपास के यहाँ पर शेयर आज ट्रेड हुए हैं। इतना ही नहीं, कंपनी को लेकर अगर हम बात करने जाए तो कंपनी के रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेज़ी आई है पिछले दो फाइनेंशियल ईयर में। आप देखो 74 करोड़ से 475 करोड़ पे जा चुका है रेवेन्यू। सेम चीज़ प्रॉफिट को लेकर देखोगे तो हालांकि लास्ट फाइनेंशियल ईयर में तकरीबन 15 करोड़ का लॉस था। क्वार्टरली परफॉर्मेंस अगर आप देखो तो अप्स एंड डाउन्स वाले ज़रूर है, पहले एक डिक्लाइन आया, लास्ट क्वार्टर में थोड़ी बहुत तेज़ी ज़रूर आई है। अभी दिसंबर क्वार्टर में देखना इंटरेस्टिंग होगा कि कंपनी के रेवेन्यू कैसे देखने को मिलते हैं। जहाँ तक प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो पिछले दो क्वार्टर में प्रॉफिट ज़रूर है, 7 करोड़ का प्रॉफिट था लास्ट क्वार्टर में, उससे पहले 11 करोड़ का प्रॉफिट था। लेकिन देखो यहाँ पर ना चीज़ें ना थोड़ी सी मिसमैच हो जाती है। कंपनी एक क्वार्टर में दो क्वार्टर में प्रॉफिट दिखाती है, फिर बाद में एक ही क्वार्टर में एक उतना लॉस दिखा देती है जितना एक साल में कमाया भी नहीं होता है। तो ये एक दिक्कत है यहाँ पर, ये एक प्रॉब्लम ज़रूर है। तो लगातार जो कंसिस्टेंसी वाला जो पैरामीटर है उसमें ये फिट नहीं बैठता है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यहाँ पर जो मैंने कहा कि मुझे इसके प्रमोटर पे भरोसा नहीं है। हालांकि प्रमोटर ने पिछले दो सालों से, डेढ़ साल से ऐसा किया नहीं है, लेकिन इससे पहले प्रमोटर पता है क्या करते थे, जब भी शेयर में तेज़ी आती थी बेचने के लिए खड़े हो जाते थे, जब भी शेयर में गिरावट आती थी खुद खरीदारी करने लग जाते थे। ये हमने देखा है प्रमोटर के, अगर आप इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी देखोगे और अगर आप मेरे पिछले एक साल दो साल पुराने वीडियो भी देखोगे जहां पर मैंने आपको पूरी चीज़ एक्सप्लेन करी थी, तो भाई साहब प्रमोटर पे मुझे भरोसा नहीं आ रहा है यहाँ पर। और जहाँ तक बात करी जाए कंपनी के वैल्यूएशन वगैरह को लेकर, तो भैया नेगेटिव में है क्योंकि कंपनी लॉस में तो ज़रूर है। कोई भी एनालिस्ट की यहाँ पर बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है। शेयर होल्डिंग को लेकर अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास 11.40% है, प्रमोटर लगातार बेच रहे हैं, यहाँ पर लगातार बेच रहे हैं प्रमोटर्स। इससे पहले प्रमोटर की होल्डिंग और भी ज़्यादा थी, इवन प्रमोटर के साथ साथ एफ आई भी बेच रहे हैं।
एफ आई एस भी बेच रहे हैं यहाँ पर। तो ये भी एक प्रॉब्लम है कि भाई साहब एफ आई एस बेच रहे हैं, प्रमोटर बेच रहे हैं, म्यूचुअल फंड के पास कुछ नहीं है, डोमेस्टिक के पास कुछ नहीं है। यहाँ पर जो क्वांटिटी यहाँ पर देखने को मिल रही है वो किसके पास है? वो रिटेल इन्वेस्टर के पास है। और अदर पार्टी 72.20% लेकर बैठे हैं रिटेल इन्वेस्टर्स और अदर पार्टी 16.38%। अब देखो एफ आई एस बारह परसेंट पे थे, बारह परसेंट पर थे ये, अभी डेढ़ साल पहले की ही बात है ये। आज एफ आई एस कुछ नहीं है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू पर आ चुके हैं ये। सेम चीज़ म्यूचुअल फंड डोमेस्टिक कुछ नहीं है इनके पास। प्रमोटर लगातार बेच रहे हैं, इलेवन पॉइंट फोर्टी परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास ज़रूर है। अभी पैसा रेज करने को लेकर खबर आई, शेयर भाग गया। लेकिन आप ये भी सोचो कि भाई साहब पाँच रुपये दो पैसे पर पैसा रेज करने का प्लान था, ठीक है, और जब ये कल क्लोज हुआ था, कल जिस प्राइस पे ये क्लोज हुआ था वो चार रुपये पचानवे पैसे का था। तो भाई साहब हायर प्राइस पे कैसे पैसा रेज करने का प्लान कर लिया इन्होंने। ठीक है, होगा कुछ इनका, लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा आपसे कि Vikas Lifecare, देखो यार मैं पहले भी बोल चुका हूँ, मैं अब भी कहूँगा कि देखो यहाँ पर रिस्क तो लिया जा सकता है बाय का, लेकिन कहाँ पर वो सोचना ज़रूरी है। मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि तीन से चार रुपये का लेवल मुझे अच्छा लगता है, मुझे पाँच रुपये का लेवल, पाँच रुपये के ऊपर वाला लेवल मुझे पसंद नहीं है यहाँ पर। और अगर छः रुपये के ऊपर जाए तब तो रेड फ्लैग है वो, ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ। और यहाँ पर मुझे एक ही चीज़ है कि प्रमोटर्स का जो पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड रहा है उसको ध्यान में रखते हुए हाल फिलहाल में एक रिस्क तो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व यहाँ पर ज़रूर है, लेकिन हाँ ये भी देखना इंटरेस्टिंग होगा कि चीज़ों को कैसे ये लोग टर्न अराउंड कर पाते हैं, और क्योंकि पैसा रेज कर रहे हैं, अगर सक्सेसफुली रेज कर पाते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होगी कि अगर पाँच रुपये पर शेयर के इक्विटी पर अगर पैसा रेज करने में कामयाब होते हैं पचास करोड़ रुपए, तो ये वाकई में बहुत बड़ी बात होगी और एक पॉजिटिव मोमेंटम क्रिएट हो सकता है। लेकिन अगेन मैं इसको, इस कंपनी से मैं वैसे भी दूरी बनाना ज़्यादा पसंद करूँगा कि मुझे लगता है कि यहाँ पर ना ये होता ज़रूर है कि जब भी तेज़ी आती है वो सिर्फ गिरावट ही लेकर आती है बाद में, और ये हो चुका है इससे पहले। अगर आप इससे पहले का भी ग्राफ देखो तो यही चीज़ देखने को मिलती है, यहाँ पर तेज़ी आती है, गिरावट साथ में आती है। और जहाँ पर मुझे लेवल अच्छा लगता है वो तीन से चार रुपये का लेवल है, ठीक है, उससे ऊपर तो मैं कभी नहीं जाऊंगा यहाँ पर, ये मेरा मानना है, वो भी उनके लिए जिनको रिस्क लेना पसंद है, जो सेफ इन्वेस्टमेंट चाहते हैं वो तो दूर से दूरी बनाए रखो इससे, ठीक है। तो यही कहूँगा इस कंपनी को लेकर कि आज खबर आई और शेयर में तेज़ी आ गई और खबर के ऊपर ये ट्रेड करता ज़रूर है। इससे पहले भी जब ये इतने बड़े मूव्स यहाँ पर जब जब भी देखने को मिले हैं वो सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ की वजह से आए हैं। जैसे ही न्यूज़ पुरानी हो गई वापस से डिक्लाइन देखने को मिल गया। तो इस चीज़ के बारे में याद रखिए, जब भी इस कंपनी में अच्छी खबर आएगी समझ लीजिएगा कि वो प्रॉफिट टेकिंग के मौके दे रही है। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vikas Lifecare के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.